नमस्कार मित्रों, अनुच्छेद लेखन में आज का हमारा विषय है नैतिक पतन, देश का पतन या सच्चरित्रता का महत्व या फिर सामाजिक जीवन में बढ़ता भ्रष्टाचार या नैतिकता का गिरता हुआ स्तर। इसके संकेत बिंदु है नैतिकता मानव की श्रेष्ठता की कसौटी, वर्तमान स्थिति और हमारा कर्तव्य। किसी ने सच कहा है कि यदि मनुष्य का चरित्र चला गया तो समझो उसका सब कुछ चला गया। मानव चरित्र ही नैतिकता का पर्याय कहा जाता है। मनुष्य का यश, गुरु गौरव, उसकी संपन्नता एवं मान मर्यादा उसके चरित्र पर ही निर्भर है। सत्यवादिता, दयालुता, निष्कपटता, सदाचार, संतोष, पारस्परिक सहयोग, ये सभी नैतिकता के आधार बिंदु हैं। अच्छा व्यवहार, परिश्रमशीलता, कर्तव्य निष्ठा, समय निष्ठा आदि गुण जिस व्यक्ति में होंगे वह निश्चय ही नैतिकता की कसौटी पर खरा उतरेगा। किसी भी राष्ट्र या समाज की उन्नति की आधारशिला वहाँ के निवासियों की सच्चरित्रता, परिश्रमशीलता अथवा उनके नैतिक मूल्य होते हैं। विश्व के जो देश आज उन्नति के चरमोत्कर्ष पर पहुँचे हुए हैं, उनकी उन्नति का आधार इन्हीं नैतिक मूल्यों में आस्था तथा जीवन में इन्हें उतारना है। कभी समय था जब हमारा देश सांस्कृतिक गुरु के पद पर आसीन था। विश्व गुरु के पद से सम्मानित इसी देश के समूचे विश्व को मानवता, नैतिकता, सच्चरित्रता तथा सदाचार की शिक्षा दी। करुणा, दया, परोपकार, कर्तव्य परायणता, आत्मसंयम, इंद्रिय दमन, सत्य भाषण जैसे अनेक नैतिक मूल्यों के कारण ही हम विश्व गुरु के पद पर आसीन थे। अनेक पौराणिक तथा ऐतिहासिक आख्यान इस बात के साक्षी हैं। आज चारों ओर स्वार्थ, ईर्ष्या, अहंकार, लोभ, व्यक्तिगत स्वार्थ की भावना, बेईमानी का बोलबाला है।
यदि देश का हर व्यक्ति नैतिक मूल्यों को अपने जीवन में उतार लेगा तो वह दिन दूर नहीं जब हम पुनः विश्व में सिरमौर बन जाएंगे। अतः स्पष्ट है कि नैतिक पतन ही देश के पतन का मुख्य कारण है तथा नैतिक उन्नति ही देश की उन्नति की आधारशिला। यदि एकजुट होकर, कृत संकल्प होकर, निष्ठा से, ईमानदारी से नैतिक मूल्यों को अपने जीवन में उतारने का बीड़ा उठा लें तो देश की अखंडता तथा एकता की रक्षा करके उसे सिरमौर बना सकते हैं। हमें महाकवि निराला की ये पंक्तियाँ स्मरण रखनी चाहिए। पद रज भी नहीं है पूरा यह विश्व भार जागो फिर एक बार।